नमस्कार दोस्तों, आज के इस एपिसोड में आप सभी लोगों को राजस्थान के एक प्रसिद्ध शहर में घटी हुई ऐसी खतरनाक भूतिया घटना की कहानी मैं सुनाऊंगा ना कि आप लोग इतने ज़्यादा हैरान हो जाएंगे जिसकी कोई लिमिट नहीं रहेगी। क्योंकि ये जो घटना उन लोगों के साथ घटी, उस घटना के घटने के पीछे का कारण ही समझ में नहीं आया है। स्टार्टिंग में ही आप कंक्लूजन में पहुंचने की कोशिश करेंगे तो बहुत कंफ्यूज हो जाएंगे और बिल्कुल ही मज़ा नहीं आएगा। इसलिए चलते हैं यहाँ से ठीक दो साल पहले राजस्थान के जोधपुर शहर में और शुरुआत करते हैं इस खौफनाक कहानी की। इस कहानी के मुताबिक एक परिवार जो कि जोधपुर में रहा करता था, इस परिवार में माता-पिता और उनके दो लड़के, बड़े वाले का नाम था ईशांत और छोटे वाले का नाम था मोहित। ईशांत की उम्र रही होगी लगभग 22 साल के आसपास की और मोहित रहा होगा 16 साल के आसपास का। इन लोगों के जितने भी रिलेटिव थे, जितने भी रिलेटिव, वो सारे के सारे राजस्थान से बाहर रहा करते थे। जब कभी भी इन रिश्तेदारों को मौका मिलता था भाई, वो लोग जोधपुर पहुंच जाया करते थे। फिर ये लोग सब मिलजुल के राजस्थान की या फिर कोई भी अलग-अलग जगह में घूमने फिरने के लिए जाते थे। राजस्थान में ही खुद में इतनी सारी घूमने की जगहें हैं। 2022 के टाइम में ये जब रिश्तेदार लोग मोहित ईशांत के घर पर पहुंचे तो सीन ऐसा हो गया कि इस बार जितने बड़े लोग आए हुए थे उनको ज़्यादा कहीं घूमने का मन नहीं था। वो सिर्फ इस बार रिश्तेदारी निभाने के लिए आए हुए थे, मिलने जुलने के लिए आए हुए थे। लेकिन घूमने का मन छोटों का बहुत था, बच्चों का बहुत था, यानी कि किसका, मोहित और ईशांत के कजिन्स का बहुत मन था। और ये और ज़्यादा एक्साइटमेंट थी कि इस बार बड़े लोग कोई नहीं जा रहे यार, <laughs> मतलब रोक टोक करने वाला कोई नहीं रहेगा, अपन लोग आपस आपस में चलते ना, कितना मज़ा आएगा। लेकिन ये टाइम थोड़ा सा गड़बड़ वाला था। देखो, ईशांत तो अपना पढ़ लिख के बड़ा हो गया था, लेकिन मोहित अभी थोड़ा छोटा था, उसके टेंथ बोर्ड का टाइम था। जब आपस में ये बात बहुत हो गई कजिन्स के बीच में, भाइयों के बीच में कि यार घूमने के लिए जाना है और कहीं और नहीं चित्तौड़गढ़ जाना है, तो मोहित को बहुत पछतावा हुआ कि मैं नहीं जा पाऊंगा क्या, मेरे टेंथ बोर्ड बहुत ज़्यादा नज़दीक है। मोहित के मम्मी पापा ने भी उसको मना कर दिया और ईशान ने भी मना कर दिया कि तुझे जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम लोग जा रहे हैं, बड़े बड़े लोग, तो भी पढ़ाई कर, तेरा पढ़ाई करने का टाइम है, एक बार टेंथ बोर्ड अच्छे से दे लेगा तो फिर सारी टेंशन खत्म हो जाएगी। वैसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आप लोग कि किस किस के टेंथ बोर्ड चल रहे हैं। खैर हाँ, तो मोहित को ये बोले कि नहीं तू नहीं जाएगा, हम बड़े बड़े लोग जा रहे हैं। ऐसा बोल के इन लोगों ने अपना हिसाब किताब बस वस की टिकट बुक कर लिए।
और ठीक दो दिन बाद जोधपुर से ये लोग चित्तौड़गढ़ के लिए निकल गए। अब देखो, चित्तौड़गढ़ जोधपुर से इतना भी दूर नहीं है। अर्ली मॉर्निंग इन लोगों ने बस पकड़े और अपने टाइम पे वहाँ पे चित्तौड़गढ़ पहुँच गए। फोर्ट है वहाँ पे मेन घूमने का, आप लोगों को पता होगा चित्तौड़गढ़ का किला। वहाँ पे बहुत अच्छे से घूमे, रानी पद्मावती का किला है वो, फिल्म भी आई है इसके ऊपर पूरी, तो बहुत एंजॉय किए, बहुत मज़े किए। किले के अलावा और भी कई सारी जगहें घूमने के लिए गए, मस्त से एंजॉय किए हैं और इतना एंजॉय किए कि बहुत थकान हो गई, बहुत ज़्यादा थकान। इन लोगों ने प्लानिंग किए हुए थे कि हम लोग चित्तौड़गढ़ में ही कोई होटल या रूम लॉज लेकर स्टे कर लेंगे आज के लिए, फिर अगले दिन मॉर्निंग में हम लोग निकलेंगे। लेकिन आज बिल्कुल पता नहीं क्यों किसी का भी मन नहीं किया कि हम लोग स्टे करते हैं। ये लोग शाम के समय की ये कह सकते हैं या फिर आखिरी बस वहाँ से पकड़े और फिर जोधपुर के लिए निकल गए। अब जोधपुर पहुँचे, ये ट्रिप अच्छी रही इन लोगों की, सिर्फ किला नहीं गए थे, बहुत सारी जगहें घूमने के लिए गए हुए थे। बात ये है, ठीक है, ये ट्रिप बहुत अच्छी रही। मैंने इसको हाईलाइट क्यों किया आप आगे समझेंगे। अपने घर पहुंचे हैं, सब लोग सोने के लिए अपने अपने बिस्तर में चले गए। रात में तकरीबन एक बजे के आसपास गहरी नींद में सब लोग सो रहे हैं। चीखते हुए ईशांत बहुत जोर से उठा, जैसे कि ना जाने उसके साथ ऐसा क्या हो गया है नींद में। सब लोग घबरा गए। घर बड़ा था, लेकिन जितने भी लोग इधर उधर सो रहे थे सबकी नींद खुल गई। अरे क्या हो गया ईशांत, क्या हो गया, क्या हो गया। लेकिन ईशांत को ऐसा लगा कि मैंने एक बहुत डरावना सपना देखा हूँ, लेकिन क्या सपना देखा हूँ उसके बारे में बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं। सपना भूल गया शायद। होता है कई बार ऐसा, जब हम बहुत गहरी नींद में होते हैं और उस समय हम कोई सपना देख लेते हैं और उठो तो ही वो सपना हमारे दिमाग से निकल जाता है और तुरंत ही हमें बहुत डरावना लग सकता है या बहुत अच्छा भी लग सकता है, वो डिपेंड करता है सपना कैसा आया। तो इसको तो डरावना सपना आया बहुत ज़्यादा, तो ये चीख के उठा, फिर बोले क्या हो गया, क्या हो गया, बोले सपना याद नहीं। तो घर वालों ने समझाया कि कई बार ऐसा होता है, टेंशन लेने वाली बात नहीं, सो जाओ। सो गए घर वाले, सब लोग सो गए और आने वाले तीन चार दिन पूरी तरह से नॉर्मल बीते। लेकिन फिर एक दिन सभी लोग अपने घर के टेरेस में खड़े हुए थे, शाम का वक्त था, बातचीत कर रहे थे, टहल रहे थे, सारे रिश्तेदार भी है, कज़न लोग भी है, मोहित भी है, बड़े लोग भी है, बच्चे लोग भी है। अचानक से सब टहल रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, ईशांत झटके से थर्ड फ्लोर में इन लोगों का टेरेस था, नीचे कूद जाता है। किस्मत से नीचे ना उनका रेत का ढेर था और नीचे एक अंकल जी थे, मतलब इन, इसी परिवार के कोई थे सदस्य जो कि फ़ोन में बात कर रहे थे, वो वहाँ पे ही रुके हुए थे। वो उस रेत के ढेर के ऊपर गिरता है और उसको कुछ नहीं होता, लेकिन फिर भी हाइट बहुत ज़्यादा थी तो पैर में फ्रैक्चर जैसा आ जाता है। तो घर वाले सब लोग घबरा जाते हैं कि ये क्या कर लिया ईशांत ने अचानक से। भागते उसके पास जाते हैं और तो ठीक है कि नहीं, उसको लेके भागते हैं, उसको फिर लगता है प्लास्टर वगैरह।
अब हुआ ऐसा, प्लास्टर लगने के बाद हर एक रात को वो चीख चीख के उठ रहा है। उसे सब लोग पूछ रहे हैं कि तुझे क्या हो गया है, तुझे कोई बुरा सपना दिखता है क्या? वो अपना सपना किसी को बता ही नहीं पा रहा है। अब प्लास्टर इसका निकले, इतनी ज़्यादा कोई बड़ी चोट नहीं थी, इसका प्लास्टर निकल गया, यही कोई अप्रॉक्स पंद्रह बीस दिन में निकला। ठीक बीस दिन बाद जब इसका प्लास्टर निकला है, ये अपने घर वालों से कहता है कि मैं अपने एक फ्रेंड से मिलने के लिए जा रहा हूँ, बहुत दिन से मुझे बुला रहा था। घर वालों ने बोले चलो अच्छा हो गया, कोई बात नहीं, जाने देते हैं। इसने एक बाइक निकाला, इसके पापा ने बोले भी अरे ये बाइक से क्यों जा रही है, बहुत पुरानी बाइक है, कब अपना दम तोड़ देगी कोई भरोसा नहीं है, दूसरी बाइक से जाना। बोला नहीं नहीं मैं तो इसी बाइक से जाऊंगा, मेरा इसी बाइक से जाने का मन कर रहा है। वो बाइक निकाला, स्टार्ट किया और अपने दोस्त के घर के लिए निकल गया। अब सब लोगों को लगा कि आएगा आएगा, शाम हो गई, रात हो गई, घर पे आया ही नहीं। घर वालों ने फ़ोन लगाया फ्रेंड को, बोला नहीं अंकल हमारे घर तो नहीं आया। इसका मोबाइल स्विच ऑफ। फ्रेंड को बिल्कुल भी कोई अंदाज़ा नहीं, ना ही घर के किसी भी पर्सन को कि वो ऐसे कैसे कहाँ चले गया है। ढूंढा ढूंढाई मची हुई है, अलग अलग दोस्तों को फ़ोन लगा रहे, दुनिया भर के जान पहचान हर तरह के लोगों को फ़ोन लगा लिए, लेकिन कहीं पर भी ईशांत नहीं आया। थक हार कर इन लोगों ने डिसाइड किया कि हम पुलिस स्टेशन जाएंगे। पुलिस स्टेशन में गए तो पुलिस वाले ने बोले कि अरे जवान लड़का है, हो सकता है कहीं चले गया होगा, आ जाएगा सुबह तक, इतनी टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बाइक से ही गया हुआ है, अपने ही घर की, मोबाइल भी उसके पास, सब ठीक है, स्विच ऑफ वगैरह हो गया होगा, आ जाएगा, आप थोड़ा सा देख लीजिए, अगर फिर भी ज़्यादा परेशानी लगे तो आप सुबह या दोपहर तक आइए, हम लिखेंगे कंप्लेंट वगैरह, हम ढूंढेंगे। फिर यही हुआ, इन लोग गए हैं घर पे और अगले दिन की सुबह ग्यारह बजे के आसपास ईशांत के पापा को फ़ोन आता है कहीं से। वो घबरा कर फ़ोन उठाते हैं तो पुलिस वाले बोलते हैं कि आप इस लड़के को जानते हैं क्या, मतलब फ़ोटो भेजे इनके मोबाइल में, फ़ोटो भेज के बोलते हैं आप इस लड़के को जानते हैं क्या? इन्होंने बोले हाँ ये मेरा बेटा है, क्या हो गया? पुलिस वालों ने बोले कि आप जल्दी से यहाँ पर आ जाइए। तो यहाँ पर सब लोग घबरा गए कि क्या हो गया क्या हो गया। तुरंत ही अपनी फोर व्हीलर वगैरह निकाले हैं और तेज़ से ले जाके वहाँ पर पहुँचे हैं। वो जगह इनके जोधपुर से 200 किलोमीटर की दूरी पर थी और चित्तौड़गढ़ के पास के एक छोटे से गांव की। वहाँ के पुलिस थाना वालों ने इसको पकड़े थे। जब यहाँ पर पहुँचे, अपने बेटे को सही सलामत देखे तो इनकी जान में जान आई। बोले कि सर हो क्या गया? तो बोले आपका लड़का इतनी बुरी तरह से गाड़ी भगा रहा था इस एरिया में, इतनी बुरी तरह से। उसके बाद इसके रास्ते में एक जानवर भी आ गया था, उसको भी जंगली जानवर को ठोस मार के ये भागा था। हम लोगों ने इसको पकड़े हैं। फिर इससे नाम पूछ रहे हैं, परिवार वालों का नाम पूछ रहे हैं, तो बिल्कुल एकदम मुंह बंद करके खड़ा है, कुछ रिएक्ट नहीं कर रहा है। बीच में सिर्फ आपका एक बार नाम लिया, हमने बोले कि नंबर वंबर बता, तो नंबर भी नहीं बताया, कुछ नहीं बताया। वो तो फिर हमने जैसे तैसे करके पहचान वहचान निकाल के आपको फ़ोन लगाए हैं, तब आप आ पाए हैं। हमको तो समझ में नहीं आ रहा था ये लड़के को हुआ क्या है, इसका दिमागी संतुलन तो ठीक है ना।
इसके पापा और बाकी सारे लोगों ने देखे कि किस्मत से पहचान वहचान निकल गई कि हमको फ़ोन आके कुछ बोल क्यों नहीं रहा है। अपने घर वालों को भी देख के कुछ रिएक्ट नहीं किया। इसको हाथ जाके पकड़े तो इसका हाथ एकदम ठंडा। इसको जैसे तैसे करके पुलिस स्टेशन से लेके निकले हैं, गाड़ी में बैठाए हैं। यहाँ पे ये कर क्या रहा था कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि जवाब नहीं दे रहा है। जब गाड़ी में इसको बिठाए हैं ना तो ये ज़ोर ज़ोर से चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया है। बहुत वियर्ड तरह की एक्टिविटीज़ कर रहा है, अपने बाल खींच रहा है और अलग-अलग आवाज़ में क्या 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 बोल रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बिल्कुल भी नहीं। इसकी ये हरकतें देखकर घर का हर एक सदस्य समझ गया कि इसको कुछ तो बाहरी हवा लग गई है। तुरंत ही अपनी गाड़ी घुमा लिए। जोधपुर के पास एक भैरव बाबा का प्रसिद्ध मंदिर है उस तरफ, वहाँ पर एक पुजारी जी, उस मंदिर के पुजारी जी नहीं, उस मंदिर में पुजारी जी आए हुए थे उस दिन लकीली किसी पूजा की वजह से। उन पुजारी जी से बात किए और बोले कि ऐसी ऐसी परेशानी हो गई है कि आप ठीक कर सकते हैं। पुजारी जी ने बोले कि ठीक है, हमारे आश्रम में ले चलो। अब थोड़ी आगे उनका आश्रम वहाँ पर लेकर गए। पुजारी जी ने बताया ये चित्तौड़गढ़ तरफ घूमने के लिए गया हुआ था, वहाँ पर ये शाम के समय घूम के कहीं से निकल रहा था और एक सुनसान इलाका था, चौराहा टाइप का था पूरा, वहाँ पे कोई गाड़ी वाड़ी नहीं थी, कुछ नहीं थी। वहाँ पे इसको कुछ तो भी महसूस हुआ और वो उस चीज़ से बहुत ज़्यादा घबरा गया। वो जैसे उस चीज़ से घबराया है तो लिटरली वो चीज़ इसके ऊपर अपना कब्जा बना ली। तो घर वाले सब लोग हैरान, जब इसको कुछ दिखाई नहीं दिया, इसने कुछ गलत नहीं किया, तो कोई चीज़ इसके ऊपर हावी कैसे हो सकती है? तो पुजारी जी ने बोले कि डर की वजह से ये डर गया वहाँ पे और वो चीज़ इसके ऊपर बिल्कुल मतलब इसको पोजेस कर ली है। अपन कथा पूजन ये सब करते हैं और इससे वो चीज़ को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, अगर निकल गई तो अच्छा है, लेकिन नहीं निकली तो ये समय के साथ बढ़ती जाएगी और आने वाले एक महीने बाद ये चीज़ इतनी ज़्यादा उग्र हो जाएगी कि फिर इसको संभालना बहुत ज़्यादा नामुमकिन सा हो जाएगा। तो बोले पंडित जी आप जो कर सकते हैं करिए। फिर पंडित जी ने अनुष्ठान किए, इनके घर पे जाके पूजा आराधना किए, सात आठ दिन तक चीज़ें चली है, फिर जाके इसकी तबीयत में धीरे धीरे करके सुधार आया है। अभी तक इसको नहीं मालूम कि मैं कैसे बाइक लेके वहाँ चले गया, कौन से जानवर को उड़ा दिया, मैंने क्या कर दिया, कुछ नहीं मालूम। खैर बाकी अब दो साल तो हो गए हैं, ऐसा कुछ रिपीट नहीं हुआ, ज़िंदगी में सब कुछ ठीक है, लेकिन उस पर्टिकुलर पीरियड में क्या हो रहा था उसके साथ उसको कुछ नहीं मालूम, बस हो रहा था, ये फ्लो में बहा जा रहा था। इस पूरी पूरी घटना की जानकारी मुझे किसी और ने नहीं बल्कि खुद ईशांत के छोटे भाई मोहित ने Instagram पर लिख कर भेजा। बोला कि सर आप पूरी दुनिया को बताइए और सीख दीजिए कि कई बार सिर्फ डर जाने से भी ऐसी सारी चीज़ें आपके ऊपर हावी हो सकती हैं। इसलिए किसी भी जगह पर घूमने फिरने के लिए जाएं, आउटिंग में जाएं, सुनसान इलाका हो, अनजान इलाका हो, तो किसी भी चीज़ से इतना ज़्यादा मत डर जाइए, क्योंकि डर के ऊपर ऐसी चीज़ें और भी हावी होती है।
खैर, अब इसी एक नोट के साथ इस कहानी का अंत करते हैं। अब तक इस वीडियो को देख लें तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल के ऑप्शन में क्लिक करना, क्योंकि इसी तरह के हैरान कर देने वाले खौफनाक वीडियोस डेली आप लोगों के सामने लेके आता रहता हूँ। Instagram की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्लिक करके डायरेक्टली वहाँ पर पहुँच जाना। और इसी तरह की कोई भी कहानी, टॉपिक या जानकारी आप लोग के पास भी है तो लिख भेजना, हो सकता है हमारा अगला वीडियो कल आपके हिसाब से बन रहा हो। तो चलिए कल फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।